मित्रोन नमस्कार, मैं संजेपत की स्वर्व स्वामी चैनल के माध्यम से आपके समक्षा आ रहा हूँ आज मैं जो वीडियो आपको बनाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ, बड़ी काम की चीज़ है शायद ही किसी नहीं इसके बारे में सोचा होगा, हर इंसान को एक अभिलाशा होती है, एक इच्छा होती है कि मेरा गाना अच्छा होना चाहिए, मेरी आवज अच्छी होनी चाहिए बहुत से जानकारों ने बहुत सी जानकारी आपको दी, लेकिन मैं जिस गुरुजी के पास में पढ़ा हूँ, बहुत से लोकों के पास में पहले पढ़ने गया, उसके बाद में जहां मैं स्थाई हुआ, स्थीर हुआ, वो गुरुजी के गाने का मैंने अध्यन किया, उसके पर अभ्यास किया, क्योंकि मेरे भी आवाज पहले बहुत बहुत गंदी, बहुत बद्धी और अनसाटिसपाइड मैं था उस ताइम, वह खराब आवाज थी, लेकिन क्या करने से मुझे फाइदा हुआ, वो चीज मैं आज आपके सामने रख रहा हूँ, ये मेरा खुद का व खर्ज भी लगाना है, तो उपर से ही लगाना है, उपर के आवाज लगाना है, तो भी उपर से लगाना है, नोटेशन बोलना है, तो भी उपर से ही बोलना है, हंकार भी करना है, तो भी उपर से करना है, हर चीज की जगा एक होनी चाहिए, मैं हर दम बोलता हूँ, स्केल भ वो भी एक ही जगह से, तकलिप कैसी होती है, हम सारे गमा बोलते हैं, तो पूरे वोवल बोलते हैं, तो सब अपने जोसनाई होते हैं, वो अलग-अलग जगह से कारियरत होते हैं, अब जब आकार बोलते हैं कुछ लोग, मैं तो नहीं बोलता हूं, जब मैं हंकार बोलता हूं तो वो यू टाइप आता है, इस तरीके से आता है, पुरी आवाज घूम के बाहर आती है, उसी जगा से सारे गम भी आना चाहिए, उसी जगा से तान भी आना चाहिए, उसी जगा से पूरी गय की आना चाहिए, तो सुबह उठने के बाद में, बहुत से लोगों की 90% लोगों आज जो चीज बताने जा रहा हूं बड़ी महतोपूर्ण है गौर से सुने उसके उपर अमल कीजिए और खुद सोचिए सुबह उटके रियाद करना है कौन सा खर्च का करना है मैं भी करता हूं लेकिन खर्च कैसा लगाना चाहिए उसका इसाब लगे आपको बताने वाला सामने अगर होता है तो बहुत सही नहीं बताने वाला होता तो खर्च जादा मत जाईए पंचम तक ही जाईए आज मैं आपको स्टाइल बता रहा हूं उसका आज क्या करने का है सुबह उठने के बाद में क्या करने का है देखो मैं कैसे रहा रहा हूँ मेरी मूड़ी नीचे नहीं जा रही है एक लेवल पर अब इतना जाने के भी जरूरत नहीं है मेरी जारी इसलिए में आपके सामने ले जा रहा है लेकिन आपको क्या करना है आपको पंचम मध्यम तक ठीक है इश्वर की भक्ति समझ के करना है आपको समझ के नहीं करना है देखे आवाज कैसे लगी है आ यह नहीं लगाई है ओ यह भी नहीं किया है समझ में आ रहे है कुछ ऐसा समझ में आएका देखिए गलत देखिए अब यह इतना सरल इजी कोई टेंशन नहीं लेके आवाज लगाना है लेकिन आवाज अची है यह करना है अब इसके लिए क्या करना है अब आप यह यह लिखिए सानी, रेशानी, गरेशानी, मगरेशानी, पमगरेशानी, धपमगरेशानी, नीधपमगरेशानी, शानीधपमगरेशानी, फिर शानीधप, रेशानीधप, गरेशानीधप, गरेशानीधप, इस तरीके से, फिर नीधप, शानीधप, रेशानीधप, गरेशानीधप, गरेश इससा से अप्टोश्य तक चलना एंदेपे गता हुआ मैं हाँ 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 देखे दैवाथ की टाइम मेंने क्या किया है वह यहां प्रया है हाँ construction हाल हाल हाwn हाल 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 हे था कि अब और रियाज करना है कि उतरना सरल होता है चड़ना कठिन होता है देखिए आप किसी परवत पे चड़िए पहार पे चड़िए चड़ते टाइम थोड़ा अंतर चले कि शुरो जाता है और उतरते टाइम आपको ज्यादा दम नहीं लगता है तो यह सुष्टी का नियम है उपर से जो भी चीज गिरती है उसको प्रयास नहीं होता है लेकिन चड़ने के लिए प्रयास करना पड़ता है तो अब इंटरनल स्ट्रक्चर अगर देखा जाए हमारे वोकल कौर का तो वह तो साउन निकालेगा है हमको वह साउन उसका यू करक कुछ वक्त दो अइसा होता है कि गाने की इच्छा तक नहीं होती और हंकार से जब कान चलता है तो एक एनरजी लेवल काम करती है और इनरजी लेवल मिलाने के लिए जो उतरने वाला वर्यास है पहले 10-15 मिट और वर्यास करना है सुबह उड़के जैसे अब मैंने क्या पोजिशन किया था देखिए यह नहीं किया था यह नहीं किया था यह जाकर बैठा था अब यह मुशे आदत होगी है कि चणने का भी टेकनिक मुशे पता है अब अगर लगाओगे तो यह लगाओगे यह नहीं करना है उतर गए सारे गामापधनेता रे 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 गामापधने इस हिसाफ से आपको यह सब रियाज करना है औरो ही रियाज सुबह उठके आरो ही रियाज मत करना है अच्छा, दूसरी एक बात, जहां तक पंचम तक आपका आवाज सुबह का चलता है, तो पंचम से चलिए, धहवत तक चलिए, उपर का शट्ज जादा जल्दी नहीं लगाना, बीस-पचीस-टीस मेंट के बाद में रियाज होने के बाद में, आवाज गरम होने के बाद में चलिए लगा सकते हैं, लेकिन उसके पहले जल्दी से आना चाहिए, जल्दी से जाना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं करना मित्रो, उससे नुकसान हो सकता है, और आपका नुकसान नहीं होना चाहिए, यह मेरी इच्छा है, अताहा मैं आपको यह बताना चाहता हूँ, कि तोली धीरे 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 इतना एजी है लेकिन ये बोलना एजी है आपको इसके अंदर निरंतर करते रहेना है और हिसाब से करते रहेना ही है कि गलती नहीं होना चीए गई भी अब इसके लिए जब गुरू समक्ष रहेगा तो जादा बेटर रहेगा अब जैसे भी आपको मिलना मतलब मेरे से पौश झाल